Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है ManendraSinghGola और आप जुड़े हुए मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। कुछ टेक्निकल इशू आने की वजह से ये वीडियो सुबह अपलोड नहीं हो पाई, क्योंकि कुछ टेक्निकल इशू आ रहा था यूट्यूब चैनल पर और वहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स को मैं फेस कर रहा था, जिसकी वजह से ये वीडियो जो है जल्दी अपलोड नहीं हो पाई। लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ी सी लेट वीडियो आपको मैं दे रहा हूँ, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। कल रात को हमारा जो वेबिनार हुआ था, हमारा GO AFRICA Webinar, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वेबिनार रहा और इसकी जो शुरुआत की वो हमारी कंफर्ट मैम ने जो है इसकी शुरुआत की और उन्होंने पूरे वेबिनार के अंदर जो है होस्टिंग का पद भी संभाला, यानी कि पूरी तरीके से जो होस्टिंग की वो हमारे कंफर्ट मैम ने जो है अच्छी तरीके से होस्टिंग की। उसके बाद यहाँ पे एस मुफारे सर को जब यहाँ पे इनवाइट किया गया, बुलाया गया, तो उन्होंने अपनी शुरुआत की और उन्होंने कहा कि मैं बहुत ही ज़्यादा फायर्ड अप हूँ। आज का वेबिनार का उद्देश्य बहुत ही बेहतरीन है, हम एक इनक्रेडिबल राइड करने जा रहे हैं। जी हाँ, राइड का मतलब यही है कि हम एक आगे की जो जर्नी हमारी आने वाली है वो बहुत ही इनक्रेडिबल जो है जर्नी आने वाली है। कुछ हिस्टोरिकल यहाँ पर होने जा रहा है। बहुत सारे चैलेंजेस को फेस करते हुए हम यहाँ तक पहुँचे हैं, क्योंकि जितनी सारी चीज़ें आज हमने यहाँ पे बनाई हैं, सीखी हैं, वो सारे के सारे चैलेंजेस को फेस करते हुए हम यहाँ तक पहुँचे हैं। हमारा पूरा फोकस अपने गोल पर टिका हुआ है। बहुत कुछ रिवोल्यूशन जो है यहाँ पर आने वाला है, रिवोल्यूशन यहाँ पे होने वाला है। ओनली भगवान ही इस ONPASSIVE को रोक सकता है। Only God can stop this ONPASSIVE. और इसके अलावा किसी के अंदर जो है कोई ताकत नहीं है जो कि ONPASSIVE को आने से इस दुनिया में रोक सके। यह एक डन डील सिस्टम है, यह एक ऐसा बिजनेस है जो आपके ड्रीम को रियलिटी में बदलने जा रहा है, जो भी हम सब लोगों ने ड्रीम देखे हुए हैं। बहुत ही जल्दी एक पूरे विश्व पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट भी पड़ने जा रहा है। इस पूरी दुनिया पर एक अलग ही इम्पैक्ट पड़ेगा जो शायद पहले कभी नहीं पड़ा होगा। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहता हूँ पूरी दुनिया के सामने। ONPASSIVE से पहले की लाइफ और ONPASSIVE के बाद की लाइफ, इन दोनों में आप खुद ही अंतर देखेंगे आने वाले टाइम के अंदर। इसे क्विट नहीं करते तो आप हमेशा विजेता रहते हैं। यानी कि उन्होंने एक बहुत ही अच्छी लाइन कही जो हमेशा कहते हैं कि हमेशा जो व्यक्ति अपने किसी भी गोल को क्विट नहीं करता है, उससे बाहर नहीं निकलता है, तब तक वह विजेता ही रहता है। और हमेशा जो विनर्स होते हैं वो अपने गोल को कभी भी क्विट नहीं करते हैं। पहली बार इस अपॉर्चुनिटी को हम सामने बताने जा रहे हैं। यह केवल मेरे लिए नहीं है बल्कि अर्ली बर्ड्स, फाउंडिंग मेंबर्स और सभी के लिए है। अफ्रीका के अंदर बहुत सारे रिसोर्सेज हैं काम करने के लिए और फुल कैपेसिटी है काम करने की।
मुझे इस बात पर गर्व है कि फिर भी ONPASSIVE अफ्रीका के लिए यहाँ पर कुछ करने जा रही है। इसके बाद यहाँ पर हमारे मोहम्मद मुराद सर को जो है बुलाया गया, जो कि हमारे एक IT director हैं और डाटा कंजम्पशन पर जो है काम कर रहे हैं। अपनी IT, अपनी कंपनी के अंदर विज़न और मिशन को देख करके यहाँ पर आए हैं, क्योंकि उनको पता चल गया कि कंपनी का विज़न क्या है और कंपनी का मिशन क्या है। और आपका जो विज़न है और आपका जो मिशन है, यही आपको सफलता की तरफ लेके जाता है। यहाँ पे हरी सर को भी जो है इनवाइट किया गया, जिन्होंने ओ वेरीफाई के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया। O verify customer verification system है, यह एक प्राइम रिक्वायरमेंट है सभी कस्टमर और सभी के लिए। यह एक वेरिफिकेशन का सिंपल प्रोसेस है, बहुत ही सिंपल है। तीन स्टेप में ये कंप्लीट हो जाएगा। नंबर वन, अपनी फ़ोटो को अपलोड करें। सबसे पहले हमें अपनी फ़ोटो को यहाँ पे अपलोड करना होगा। दूसरा, फेस डिटेक्शन इसके अंदर रहेगा, यानी कि फेस को रिकॉग्नाइज किया जाएगा और यह इस बात को निश्चित करेगा कि व्यक्ति अलाइव है या नहीं। तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप में क्या होगा कि आईडी के, आपकी जो आईडी है वो आप कैमरे के सामने आपको पकड़ के दिखाना होगा और उसमें जो भी आपका आधार कार्ड हो गया या जो भी होगा आपका आईडी कार्ड, वो आपको अपने हाथ में पकड़ करके आपको कैमरे के सामने आना होगा और उसके बाद ये तीसरी जैसी स्टेप पूरी होगी आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से डाटा कलेक्ट हो जाता है और आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मैनुअली आप टिकट रेज भी कर सकते हैं। अलग-अलग देशों के लिए अलग-अलग आईडी हैं और इसलिए इसको बहुत ही सिंपल बनाने के लिए टेक्निकल टीम लगातार काम कर रही है। इजिप्ट में कुछ लोगों ने रिसेंटली ONPASSIVE को ज्वाइन किया है, किसी ने दो महीने पहले तो किसी ने पाँच महीने पहले। ONPASSIVE टीम बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर काम कर रही है। मोहम्मद कमाल सर ने सभी के लिए धन्यवाद दिया जिन लोगों ने उनकी माँ के लिए प्रेयर की थी और मैसेज किए थे। कमाल सर की माँ अब पूरी तरीके से ठीक है। कमाल सर ने बताया कि अफ्रीका के लिए बहुत ही अच्छी यहाँ पे एक प्लानिंग की जा रही है एंड उन्होंने एक लाइन कही, Africa is going booming. S sir ने बताया कि आगे आने वाले दिनों में क्या होने वाला है इसके बारे में कोई भी स्पेकुलेशंस नहीं होनी चाहिए और कोई भी बात अंदाजे से नहीं बतानी है। जो होगा रियली सब कुछ सामने आ जाएगा। कंपनी का गोल है मार्केट को वैल्यू देना। पिछले कई महीनों से हम अपना O-Connect इस्तेमाल कर रहे हैं और आज तक हमने अभी तक उसके लिए कोई पैसा भी नहीं दिया है। O-Connect पैकेज के बारे में उन्होंने बताया कि आने वाले दिनों के अंदर हमारे जो पैकेज हैं वो आने वाले हैं, उसमें पहला पैकेज स्पेशल पैकेज रहेगा। अगले कुछ पैकेज ऐसे होंगे जो सिर्फ और सिर्फ कस्टमर के लिए होंगे। ऐस सर ने एक वीडियो को प्ले किया जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के भविष्य के बारे में बताया जा रहा था। अफ्रीका के अंदर कितना बड़ा चेंज आने वाला है अगले सालों में इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से, यह हम कभी सोच भी नहीं सकते। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से ONPASSIVE बहुत कुछ यहाँ पर करने जा रही है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से बहुत ही सिंपल चीज़ यहाँ पर ONPASSIVE के माध्यम से मिलने वाली है। इंटरनेट और एआई की अगर हम बात करें तो यह सभी की एक बेसिक नीड होने वाली है। जिस तरीके से हवा और पानी हमारे लिए एक बेसिक नीड है, एक बेसिक ज़रूरत है जिसके बिना हम रह नहीं सकते। और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हैं, इसके बारे में अफ्रीका के अफ्रीका के लिए कंपनी सोच रही है और हर एक सेक्टर के अंदर लोगों को ग्रो करना चाहती है। एजुकेशन के माध्यम से एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। ऐस सर ने क्रिप्टो करेंसी के बारे में भी बताया। पहले विड्रॉल्स को देने का तरीका क्रिप्टो के माध्यम से भी था, लेकिन यह हर देश के अंदर रेगुलेट नहीं किया गया है, इसलिए हर देश के अंदर क्रिप्टो करेंसी के माध्यम से विड्रॉल दे पाना मुश्किल है। इसलिए यहाँ पर और भी ऑप्शंस पर काम चल रहा है। अफ्रीका के लिए कुछ नए प्रोजेक्ट तैयार किए जा रहे हैं। कॉलिन मन्ना जी ने अपनी कंपनी के बारे में बहुत कुछ जो है ब्रीफली एक्सप्लेन किया है। डेबिट कार्ड डेबिट कार्ड के बारे में बताया गया। ऐसा ने बताया कि हमारे जो डेबिट कार्ड आने वाले हैं उसके बारे में कोई भी बात अपने मन से ना कहें, भारत के लिए सबसे पहले तैयारी की जा रही है। नोवेल मैम ने अपने शेयरिंग को यहाँ पे रखा और उन्होंने कहा कि बहुत सारे लोग, हम सभी में से ऐसे कुछ लोग हैं जो कुछ अलग करना चाहते हैं, सोसाइटी को चेंज करना चाहते हैं। ऐस सर के बारे में उन्होंने कहा कि पूरी तरीके से ये एक यूनिक पर्सन है, ऐस सर एक विजनरी पर्सन है। अफ्रीका का एक नया चैप्टर यहाँ पर स्टार्ट होने जा रहा है। एंड माइकल विलियम सर को भी यहाँ पे बोलने का मौका मिला और उन्होंने कहा कि अफ्रीका भी अपनी अदर कंट्री की तरह दूसरे पूरी तरीके से प्रचलित है। दूसरे पहले ही दिन से ONPASSIVE बहुत कुछ यहाँ पर कर रही है। ONPASSIVE हमारी सोच से परे करने जा रही है। ONPASSIVE बिना थके हुए यहाँ पर हम सभी लोगों के लिए काम कर रही है। ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट करना और इसका मेन काम है। जी हाँ, सिर्फ ह्यूमैनिटी को अपलिफ्ट करना इसका मेन काम है। सो, उन्होंने आगे एक लाइन कही, GO Africa is a big symbol. सभी के लिए यहाँ पर इक्वल अपॉर्चुनिटी है। जी हाँ, एजुकेशन सेक्टर के अंदर अकेडमी अपना एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। स्टे ट्यून रहिए और अपना फीडबैक लगातार देते रहिए। इस समय जो कुछ भी यहाँ पर हो रहा है, हम बहुत ही बेहतर पोजीशन पर हैं। हमारे पास एक बहुत ही ब्यूटीफुल रीज़न है। ऐसा ने आगे कहा कि हम एक छोटे-छोटे गांव की तरह यहाँ पर डेवलप करने जा रहे हैं। सोसाइटी में जो अंतर है उसे अंतर को ख़त्म करने जा रहे हैं। हम यहाँ पर भविष्य में जी रहे हैं। सभी को एक पॉजिटिव चेंज लाना चाहिए। हम एक माइलस्टोन बनाने के लिए वर्क हार्ड कर रहे हैं। So be excited for upcoming days.
सो इन सारी चीज़ों को लेकर के हमारे सीईओ सर पूरी तरीके से पूरी तैयारी में लगे हुए हैं। आगे का जो न्यू एरा है उसके बहुत ही ज़्यादा हम जो है करीब आ चुके हैं। बस आप सभी लोग हमारे साथ बने रहें और जिस तरीके से हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं, हमारे साथ भी आप आगे बढ़ते रहें, क्योंकि जो न्यू एरा जो आने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है, काफ़ी ज़्यादा हम सभी लोगों के लिए जो है फ़ायदेमंद भी होने वाला है, क्योंकि जिस चीज़ का हम इंतज़ार कर रहे हैं वो आगे आने वाले फेज़ के अंदर हम सब लोगों को ज़रूर मिलेगा। कल के वेबिनार में सबसे अच्छी बात यह रही कि वहाँ पर हमारे बहुत सारे इंजीनियर्स एक साथ इकट्ठे हुए और बहुत सारी शेयरिंग दी ONPASSIVE के बारे में और जो काम हो रहा है उन सारी चीज़ों के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया। आज कल का जो वेबिनार था तो हम सब लोगों को बहुत सारे इंजीनियर्स के बारे में जो है जानने का मौका मिला, जो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं। काफ़ी बेहतरीन वेबिनार रहा कल का, एक हेल्थी डिस्कशन हुआ जहां पे कंपनी को लेकर के, कंपनी की प्लानिंग को लेकर के और कंपनी भविष्य में क्या करने वाली है, इन सारी चीज़ों को लेकर के बहुत ही अच्छा डिस्कशन हुआ। और यही डिस्कशन जो है हम लोगों के अंदर एक बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस भी पैदा करता है। इस वेबिनार के माध्यम से आप सभी लोगों को पता चल गया होगा कि हमारे कंपनी के जो इंजीनियर्स हैं और जो हमारे टीम मेंबर हैं वो कितनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और अपनी कंपनी को कितना ज़्यादा मजबूत बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कंपनी को मजबूत बनाने का मतलब है हमारे प्रोडक्ट को मजबूत बनाना, हमारे प्रोडक्ट को बहुत ही अच्छी तरीके से एक सॉल्यूशन प्रदान करने लायक बनाना, जिससे कि जब वो मार्केट में जाए तो लोगों को एक बेहतरीन सॉल्यूशन दे सके। तो जितना ज़्यादा वैल्यूएबल हमारा प्रोडक्ट होगा उतनी ही ज़्यादा मजबूत हमारी कंपनी होगी, क्योंकि प्रोडक्ट से ही कंपनी है। सो, ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि कल के GO AFRICA Webinar के अंदर एक हेल्थ डिस्कशन के अकॉर्डिंग जो है एस मुफारिद सर ने एक दूसरे के साथ शेयर किए और वहाँ पे बहुत सारे जो लोग बैठे हुए थे उन्होंने भी अपनी अपनी शेयरिंग को ज़रूर रखा। बैक ऑफिस के अंदर आप जाना मत भूलिए, क्योंकि ये सारी की सारी जो समरी है हमारे बैक ऑफिस के अंदर जो है ज़रूर मिल जाएगी। Thank you so much, have a nice day, we are so in it to win it.